तो मैं आपको पहले बता देता हूँ यहाँ पर डेली जो लेवल है उसके उपर तो पहला जो सपोर्ट है गोल के लिए 56,250 का लेवल ये लेवल अगर तूटता है तो फिर यहां से थोड़ी से गिरावट बढ़ सकती है और लगबग लगबग 56,000 के आसपास का जो लेवल है दोस्तो वो फिर सपोर्ट निकल के आता है कौन सा है 55,950 के आसपास उसके नीचे चलते है तो फिर सपोर्ट आएगा 55,600 का और फिर अगर काटता है तो 55,000 के आसपास के लेवल जो है वो हमें ध्यान में लेने चाहिए गोल्ड के अंतर दोस्तो ठीक है तो यह कुछ लेवल वो हमें सपोर्ट के लिए ध्यान में रखने है अब उपर में क्या टार्गेट होगा क्योंकि वो टार्गेट ऐसा होगा दोस्तों की जो आपको चौका देगा नीद उड़ा देगा ऐसा टार्गेट है ठीक है और एक आपको मेरी तरप से जो है वो फ्री में राई भी दे जाओ वो आप जो है वो थड़ा सा समबल लेना 56,550 के आस पास का जो लेवल है दोस्तों को वो गोल्ड के लिए जो है वो रेजिस्टेंस का काम कर रहा है अगर यह रेजिस्टेंस बढ़िया बुलीश केंडल के साथ ऐसे बुलीश केंडल के साथ उपर की तरप काड़ दे अगर इसने अठावन हजार के उपर जो है वो जाने का ठान लिया दोस्तों तो फिर किसी के रोपने से रुकेगा नहीं और फिर यह जाएगा साथ हजार के पार ठीक है तो यहां पर जो है वो हमें थोड़ा सा ज्यान देना है स्ट्रॉंग सबूर निकल के आता है 56,250 का उस के नीचे चलते हैं तो फिर यह लेवल जो हमने डिसकेशन की है यह वैला रेजिस्टेंस है मतलब यह हमारा जो है वो पेपर ट्रेड के लिए एसल होगा अगर हम स्ट करते हैं तो और अगर बाय करते हैं उपर जाता है तो फिर थोड़ा सा लॉंग हमें वो सूचना पड़ आ चुका है तो अब अपनी पॉजिशन को थोड़ा सा संबल के रखिएगा मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और अगर आप भी ऐसे ही लेवल दोस्तों सीखना चाहते हो तो फिर यहां पर आप जो है वो में कै कर सकते हैं समझ सकते हो अपना ट्रेडिंग जो है वो खुद भी कर सकते हैं तो मिलते हैं दोस्तों वीडियो के अंदर धन्यवाद